हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Let's Learn Maths पर। तो फ्रेंड, बहुत दिनों से आप मेरे वीडियोस पर कमेंट कर रहे थे कि सर प्लीज़ हमारे को जल्दी से अपडेट करिए कि कहां कहां Army Public School में वैकेंसीज आई हैं, और मैं आपको रिप्लाई भी कर रहा था कि जैसे ही ये वैकेंसीज आएंगी मैं ज़रूर वीडियो बनाकर आपके सामने ले आऊँगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था, मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ क्योंकि अब आई हैं वैकेंसीज़, और ये वैकेंसीज़ आई हैं फ्रेंड्स पंजाब में। पंजाब के काफ़ी सारे आर्मी पब्लिक स्कूल्स में ये वैकेंसीज़ आई हैं और सारी वैकेंसीज़ आई हैं PRT, TGT और पीजीटी के लिए। तो सभी कैंडिडेट्स जो अपने अपने रिस्पेक्टिव स्ट्रीम में अप्लाई करना चाहते हैं तो उनके लिए ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है फ्रेंड्स। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ये वैकेंसीज़ कहाँ कहाँ आई हैं, लेकिन उससे पहले फ्रेंड मैं आपको एक बहुत ज़रूरी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि जब भी फ्यूचर में कोई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको एडवांस में मिल जाए। तो आइए फ्रेंड बात करते हैं इस वैकेंसी की। तो ये वैकेंसी जो निकाली है वो Army Public School पठानकोट ने निकाली है, लेकिन ये सिर्फ पठानकोट की वैकेंसी नहीं है, काफ़ी सारे चार पांच Army Public School हैं जो पंजाब में, उनकी ये वैकेंसी है। तो जैसा कि आप देख पाएंगे यहाँ पर आप नीचे ही जब स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर इन्होंने करंट न्यूज़, इवेंट्स और डैशबोर्ड जो यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप देखिए कि नंबर वन जो पॉइंटर है वो कहता है selection of teachers through CSB। तो आप जानते हैं कि आपने एग्जाम दिया था ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर और ट्वेंटी टू नवंबर को, वो सीएसबी एग्जाम ही था। तो उस एग्जाम के जरिए ही अब ये जो है टीचर की वैकेंसी कर रहे हैं। तो इसकी जो लास्ट डेट ऑफ सबमिशन आपको बताई गई है वो बताई गई है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020, और ये आपको दोपहर के दो बजे तक फोर्टीन हंड्रेड आवर्स तक अपनी एप्लीकेशन फॉर्म जो है बाई पोस्ट आपको ये भेजनी है। तो पूरा प्रोसीजर मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ फ्रेंड, आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि सारी जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं मैं आपको आ, बिल्कुल अच्छे से बताने वाला हूँ। तो ये जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म का आपको ऑप्शन दिया हुआ है, तो आइए हम इस फॉर्म को डाउनलोड कर लेते हैं। तो आप जैसे देख पा रहे हैं ये एडवर्टीजमेंट आया हुआ है, requirement of teachers on regular basis. तो ये रेगुलर जॉब आपको मिलने वाली है, कोई कोई कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब नहीं है फ्रेंड। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की जॉब नहीं होने वाली है, ये रेगुलर बेसिस की जॉब होंगी। और ये Army Public School जांगलौट, कंडरौरी, मामुन, माधोपुर, पठानकोट और ऊंची बस्सी, तो ये छः जो पठानकोट छः जो Army Public School हैं ये वैकेंसीज वहां पर आई हैं। आप देख पाएंगे कि यहाँ पर आपको नंबर ऑफ वैकेंसीज भी मेंशन करके बताई गई हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं पीजीटी फिजिक्स के लिए टू वैकेंसीज हैं, केमिस्ट्री के लिए वन है, फाइन आर्ट्स के लिए टू हैं, इंग्लिश में फोर, मैथ्स पीजीटी के लिए वन है, म्यूजिक में वन है, ज्योग्राफी की भी दो वैकेंसीज हैं, कॉमर्स के लिए वन और फिजिकल एजुकेशन के लिए भी टू वैकेंसीज हैं। Similarly friends for TGT physics दो वैकेंसीज आई हुई हैं, कंप्यूटर साइंस के लिए एक है, मैथ्स के लिए दो वैकेंसीज हैं, इंग्लिश के लिए फोर वैकेंसीज हैं, हिस्ट्री के लिए टू हैं, साइंस के लिए वन और सोशल स्टडीज़ के लिए टू वैकेंसीज हैं। PRT में सभी सब्जेक्ट्स के लिए टोटल एट वैकेंसीज फ्रेंड्स आई हुई हैं। तो जैसा कि आप नीचे देख पाएंगे, यहाँ पर मेंशन है कि जो फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं उनकी जो एज है वो फोर्टी इयर्स से नीचे नीचे होनी चाहिए, बिलो फोर्टी इयर्स होनी चाहिए। और जो एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट्स हैं, यानी जिनका एक्सपीरियंस फाइव इयर्स टू फाइव इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है पिछले दस सालों में, तो उनकी एज फिफ्टी सेवन ईयर्स से बिलो होनी चाहिए। और इसमें एक्स सर्विस पर्सनल भी इंक्लूडेड हैं। तो अब यहाँ पर जो नेसेसरी एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको बताई गई है फ्रेंड्स, वो बताई गई है कि आपका सबसे पहले सी एस बी जो है वो क्वालिफाइड होना चाहिए। अगर आप पीजीटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो पीजीटी के लिए, और TGT के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका जो पेपर वन और पेपर टू दोनों क्वालिफाई होने चाहिए। PRT के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको जस्ट पेपर वन को क्वालिफाई वहाँ पर दिखाना होगा। इसके साथ साथ अगर आप TGT या PRT के लिए अप्लाई कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो आपका सी टेट या कोई स्टेट टेट मैंडेटरी है। पीजीटी के लिए सी टेट और टेट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन TGT और PRT के लिए आपको ये चाहिए होगा। तो ये जो पोस्ट है सर फ्रेंड्स, ये आपको कह रहा है कि ये ट्रांसफरेबल है विद इन एपीएसएस। तो वो अगर आपको अगर आप किसी दूसरे aps में ट्रांसफ़र हो सकता है आपको कर दिया जाए, तो वो डिपेंड करता है कि आपको क्या रिक्वायरमेंट है, क्या वो तो जॉब मिलने के बाद ही वहाँ पर आपको मालूम चलेगा। तो अब आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भेजनी है फ्रेंड्स, उसके बारे में यहाँ बताया गया है कि आपको ये स्कूल की वेबसाइट से अपने जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको डाउनलोड कर देना है और अपनी सभी जो ओरिजिनल कॉपीज़ हैं उनको सेल्फ अटेस्ट आपको करना है और इसको आपको थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020 से पहले प्रिंसिपल ऑफ स्कूल को भेज देना है। जो चालान की गाइडलाइंस है वो नीचे यहाँ पर मेंशन है। तो फ्रेंड यहाँ पर क्या होगा कि जब आप अपनी एप्लीकेशन फॉर्म सेंड कर देंगे बाय पोस्ट, जहाँ पर भी आपको भेजनी है उस स्कूल में आप भेजेंगे, पठानकोट को आपको ये भेजनी होगी। तो जब आप शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे इंटरव्यू के लिए फ्रेंड्स, तो आपको जो है अपना एक कोविड का टेस्ट कराना होगा, आरटीपीसीआर टेस्ट, जो कि विद इन फाइव डेज आपको कराना होगा इंटरव्यू की डेट से। उससे पुराना अगर कोई टेस्ट रिजल्ट होगा तो वो वैलिड नहीं रहेगा। तो इंटरव्यू की डेट से आपको पाँच दिन पहले तक वो अपना जो है कोविड का टेस्ट कराना होगा और उसकी रिपोर्ट को आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ इंटरव्यू की डेट पर साथ में लेके जाना होगा। तो ये आपको जो एड्रेस करना है अपना एप्लीकेशन फॉर्म, वो प्रिंसिपल aps पठानकोट को करना है। अब देखिए कि इसी में नीचे आपको जो है एप्लीकेशन फॉर्म भी अटैच करके जो है दे दिया गया है। ये है एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है ये aps में अप्लाई करने का ऑल ओवर इंडिया। तो सभी aps इसी फॉर्मेट को फॉलो करते हैं। आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, TGT, PGT या PRT। और यहाँ पर आपको अपना एक कलर्ड फोटो लगाना होगा जो कि थोड़ा सा रिसेंट टाइम का होना चाहिए, बहुत पुराना आपका फोटोग्राफ नहीं होना चाहिए। बाकी यहाँ पर आपको दिख रहा है कि यहाँ पर आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है, name, address, nationality, contact details.
इसके अलावा अगर आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर अपना एक्सपीरियंस डिटेल मेंशन कर देनी है, अपनी फैमिली के बारे में बताना है। तो ऑल जो भी आपके एजुकेशनल रिकॉर्ड्स हैं यहाँ पर आपको उसको मेंशन करना है। इसके अलावा फ्रेंड्स आप यहाँ पे बताएंगे कि आपने सीएसबी क्लियर कर दिया है कि नहीं कर लिया है, और अगर आप टीजीटी या पीआरटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको बताना होगा कि आपने सीटेट या एसटेट अप्लाई क्लियर किया है कि नहीं किया है। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे, यहाँ से आप यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप कौन से सब्जेक्ट को पढ़ाना ज़्यादा प्रीफर करेंगे और कौन सी क्लासेस को पढ़ाना प्रीफर करेंगे। तो आप वहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, जो भी क्लास आप पढ़ाना प्रीफर करते हैं या सब्जेक्ट प्रीफर करते हैं यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हैं। तो और भी यहाँ पर आपको अपनी एक्सपीरियंस की डिटेल्स भी फिल करनी है फ्रेंड्स, तो आप अपने एक्सपीरियंस के बारे में सब बता सकते हैं। तो ये सब नेसेसरी इन्फॉर्मेशन है जो आपको यहाँ पर फिल करनी है। अलग से स्पेस दिया गया है टीजीटी और पीआरटी के लिए, अपना एक्सपीरियंस आप यहाँ पर भर सकते हैं। यहाँ पर आपको थोड़ा एप्टीट्यूड के बारे में क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपकी हेल्थ के बारे में पूछे गए हैं, आपके को करिकुलर एक्टिविटी, गेम्स और स्पोर्ट्स के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है कि आप कौन सी को करिकुलर एक्टिविटी बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो जो भी आपके इंटरेस्ट हो या किसी आप गेम में अच्छे कॉम्पिटेंट हैं तो आप यहाँ पर अपने उस कॉम्पिटेंसी को मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर एक कंप्यूटर नॉलेज के बारे में पूछा गया है कि आपने क्या कंप्यूटर में कोई डिप्लोमा या डिग्री ली है कि नहीं, आपको कितने सा कितना एक्सपीरियंस है कंप्यूटर पर काम करने का, क्या आपका खुद का एक लैपटॉप है और अपने कंप्यूटर हार्डवेयर के बारे में आपको कितनी नॉलेज है। तो ये आप यहाँ पर थोड़ा सा कंप्यूटर नॉलेज भी आपकी जज हो रही है, तो आपको यहाँ पर अपने नॉलेज के हिसाब से मेंशन कर देना है। तो इस तरह से आप फ्रेंड्स ये फॉर्म जो है भरते जाएंगे और यहाँ पर लास्ट में आपको एक अग्रीमेंट दिया गया है जिसमें आपको ऑब्वियसली अग्री करना है और अपना सिग्नेचर और डेट यहाँ पर मेंशन करनी है। कुछ यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शन भी दी गई है फ्रेंड्स कि यहाँ पर आपको पर्सनल डेटा जो भरना है वो बिल्कुल सही सही भरना है, जैसा कि आपने सीएसबी के टाइम पर भरा होगा टेंथ के सर्टिफिकेट्स के हिसाब से। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको एक हंड्रेड रुपीज़ का जो है डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा जो कि payable at nearest school nearest bank of the school होगा, यानी कि जिस aps में आप अप्लाई कर रहे हैं उस aps के नियरेस्ट बैंक में वो आपका जो डिमांड ड्राफ्ट है वो पेबल होना चाहिए। तो हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर आपको डिमांड ड्राफ्ट जो है वो लगाना होगा, एक बैंक चालान आपको लगाना होगा। तो इस तरीके से फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपनी फिर से एक फॉर्म दिया गया है जिसको आप अच्छे से भर देंगे और यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर और डेट फिर से मेंशन करनी है। चालान देखिए यहाँ पर आपको इस तरह से चालान मिलेगा बैंक का, जो कि आपको हंड्रेड रुपी का पे करना है। तो ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चालान होगा। तो ये कुछ इस ये देखिए आप यहाँ पर अब स्कूल वाइज आपको वैकेंसी बताई गई है कि aps पठानकोट में कितनी वैकेंसी है। ये सिर्फ aps पठानकोट के लिए है। डिफरेंट डिफरेंट स्कूल में आपको वहाँ की वेबसाइट पर जाकर मेंशन किया हुआ है, तो आपको वहाँ की वेबसाइट से जाकर ये डाउनलोड करना होगा फॉर्म। तो ये aps पठानकोट के बारे में है। फिजिक्स में वन वैकेंसी है पीजीटी के लिए, ज्योग्राफी में वन है, ये म्यूजिक में भी वन वैकेंसी है, टीजीटी फिजिक्स में वन है, हिस्ट्री में वन है। तो अलग अलग स्कूल में अलग अलग वैकेंसी फ्रेंड आई हैं। आप इन सब स्कूल्स की जो वेबसाइट्स हैं उसको जाकर देखिएगा और अब चेक कर लीजिएगा कि कहाँ कहाँ कौन सी वैकेंसीज आई हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सभी नेसेसरी इन्फॉर्मेशन मिल गई है इस वैकेंसी के बारे में। आप जल्दी से जाकर ये अपनी चेक कर लीजिए कि आप कहाँ प्रेफर कर रहे हैं, कौन से स्कूल में आप ज्वाइन कर सकते हैं और अप्लाई कर दीजिए। ऑल द वेरी बेस्ट. मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.